Hello friends, Radhe Radhe. आज हम इन छोटी बड़ी सभी बोतल का यूज़ अपने गार्डन में करने वाले हैं और वो भी बिना पेंट के। मैं पेंट नहीं करूँगी इनके ऊपर। तो सबसे पहले हमें इन बोटल्स को क्लीन कर लेना है। मैंने दो लीटर वाली बोतल ली है और एक लीटर वाली बोतल ली है। इससे छोटी बोतल नहीं लेनी है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम इसका जो रैपर है इसको निकाल लेंगे। रैपर इजीली निकल जाता है। आप जैसे ही इसमें कट लगाएंगे तो आसानी से आप इसे हाथ से ही रिमूव कर सकते हैं। और रैपर को निकालने के बाद में हमें करना क्या है कि हमें मार्किंग इसके ऊपर करनी है। तो ये गर्दन के पास आप देख रहे हैं दो लीटर की बोतल में जो एक, एक निशान बना होता है, वहाँ से मैंने मार्किंग की है। और दो लीटर वाली बोतल को इक्वल ही मार्क करना है, चाहे वो आपकी कोई भी बोतल हो, वाइट वाली या ग्रीन वाली, तो एक जैसा हमें मार्क बनाना है एक ही हाइट पर। जो छोटी बोतल है उसको मैंने अलग से मार्किंग कर ली है। ये देखिए यहाँ पे आप देख ही रहे हैं। तो ब्लैक कलर का मार्कर मैंने इसलिए यूज़ किया है ताकि आपको दिखाई दे आसानी से। तो मैंने इस कटर की हेल्प से इसको यहाँ से कट कर लिया है। आप चाहें तो सीजर से कट कर सकते हैं, चाहे तो आप चाकू से भी इसको कट कर सकते हैं। बोतल जो है वो इजीली कट जाती हैं, ज़्यादा हार्ड नहीं होती कि भाई आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, आसानी से एक कट लग जाएगा इसके अंदर। तो मैं इसको इस तरीके से देखिए यहाँ से कट कर रही हूँ। तो ये बोतल मेरी कट चुकी है, छोटे वाली जो बोतल थी। ऐसे ही हमें बड़ी बोटल्स को भी कट कर लेना है। तो ये मेरी बोतल जो है वो तैयार हो गई हैं, यहाँ से पूरा कट हो चुका है। अब जो ऊपर का पार्ट है उनको हमें फेंकना नहीं है। उसमें से आप देख रहे हैं यहाँ पे एक मार्किंग करनी है, करीबन आधा इंच से थोड़ा सा आप ज़्यादा रखेंगे। तो चारों तरफ इसी तरीके से आप एक रिंग बना लेंगे। और इसका जो है हमें यहाँ से एक छल्ला कट करना है। हर एक बोतल का जो ऊपर का पार्ट है उसमें से आप सभी में से एक एक रिंग कट करेंगे, क्योंकि दूसरी बोतल का जो रिंग है वो दूसरी बोतल पे नहीं लग सकता। तो हमें ये इस तरीके से देखिए मैंने ये निकाल लिया है। ऐसे सभी बोतल के जो पार्ट हैं ऊपर वाले उसमें से हमें ये कट कर लेना है इस तरीके से। तो मैंने चारों बोटल्स के जो रिंग हैं वो कट कर लिए हैं। ये जो बचा हुआ पार्ट है इससे आपको ये काट लेने हैं इस तरीके के छल्ले जैसे। तो हम इनका यूज़ कैसे करेंगे वो भी मैं दिखाऊंगी, लेकिन सबसे पहले क्या है, मुझे जो हाइट रखनी है अपने प्लांटर की, तो हम बनाने जा रहे हैं कुछ यूनिक प्लांटर। तो यहाँ पे मैंने एक मार्क कर लिया है, ये मैंने इसकी हाइट रखी है पाँच इंच से ऊपर ही है ये। तो एक चारों तरफ इस तरीके से मार्क कर लेंगे और एक लाइन इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। तो हमें ये आधा इंच से थोड़ा सा कम इस तरीके से स्ट्रिप जैसे बना लेनी है, पट्टियाँ जैसे हम मार्क करते हैं उस तरीके से मार्कर से आप पहले निशान कर लीजिए। अगर आप मार्कर से नहीं करेंगे तो पट्टियाँ जो हैं वो कोई आपको चौड़ा कट लगेगा, कोई आपके बारीक पट्टियाँ हो जाएंगी, तो इस तरीके से गड़बड़ हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने सभी को मार्किंग करने के बाद में कट कर लिया है। एक बोतल मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, ऐसे ही आपको सभी बोटल्स को काट लेना है।
तो उससे क्या होगा, ये देखिए जब आप मार्क कर लेंगे तो उससे सभी बोतल जो है अच्छे से कट सकते हैं, काट सकते हैं आप ये पट्टियाँ, अदरवाइज़ वो छोटी बड़ी हो जाएंगी और अच्छी भी नहीं लगेंगी। तो ये देखिए चारों बोतल मैंने इस तरीके से ये काट ली हैं। अब हमें करना क्या है, हमें वो रिंग लेना है, जो जिस बोतल का रिंग है वो ही रिंग लेना है और इसमें इस तरीके से डाल देना है। ये पट्टियाँ हमें अंदर की साइड रखनी है रिंग के, और फिंगर की हेल्प से हम धीरे धीरे से उसको सेट कर लेंगे बिल्कुल एकदम नीचे जहाँ तक ये कटी हुई हैं पट्टियाँ। तो हमें इस तरीके से पट्टी पकड़नी है और इस रिंग में फंसानी है। अगर हम ऐसे फंसाएंगे, जैसे देखिए मैंने पट्टी पकड़ी, अभी एक स्ट्रिप को पकड़ लिया ऊपर से और इसमें लगाने की कोशिश की तो ये आसानी से नहीं लग रही हैं। तो हमें करना क्या होगा, हमें सबसे पहले इन स्ट्रिप को इस तरीके से थोड़ा सा प्रेशर डालेंगे और नीचे की साइड इन्हें ऐसे फोल्ड कर लेना है। इससे क्या होगा, हमारी जो पट्टियां हैं थोड़ी एकदम नीचे स्ट्रेट हो जाएंगी और वो बार-बार फिर इधर-उधर नहीं जाएंगी। ये देखिए इस तरीके से आपको सभी जितनी भी कटिंग हमने इसमें की है उन सबको इस तरीके से हमें बना लेना है। इससे हमें इसको घुमाने में आसानी हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसको देखिए मैंने लगा दिया है, पट्टी को पकड़ेंगे और उस रिंग में हल्का सा प्रेस करते हुए आप इसको ऐसे फिंगर से होल्ड कर लीजिए और इस पट्टी को अंदर इसमें फंसा दीजिए रिंग के अंदर। तो उससे क्या होगा, आपका ये राउंड शेप ऐसे बन जाएगा और जो आपकी पट्टियां हैं वो इधर उधर नहीं जाएंगी। देखिए कितनी आसानी से अब इसमें ये डलती जा रही हैं। तो ऐसे ही हमें इन्हें सभी पट्टियों को लगाते जाना है। अगर किसी बोतल में आपको लगता है कि कोई एक्स्ट्रा पट्टी रह जाती है तो उसे आप कट करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन ऐसा होगा नहीं कि कोई एक्स्ट्रा रह जाए। तो ये देखिए इस तरीके से आपको चारों तरफ से ये एक सर्कल बना लेना है। सर्कल आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। एक एक करके आप लगाते जाएंगे इसमें सभी स्ट्रिप को और आपकी जो बोतल है एक नया लुक, एकदम यूनिक लुक ले लेगी। अभी हम देखेंगे सभी बोटल्स का ये रिंग बनाने के बाद में देखिए इस तरीके से ये बनता जाएगा। कितना प्यारा सर्कल ये अभी से दिख रहा है और जब कंप्लीट होगा तब तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये देखिए एक अलग सा प्लांटर इसका बनकर तैयार हो चुका है और हमें बाकी बोटल्स को भी इसी तरीके से तैयार कर लेना है। सभी बोतल हमने ऐसे ही रिंग एक दूसरे में फंसाते हुए तैयार करनी है। मेरी बोटल्स जो हैं वो तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए कितने खूबसूरत एकदम दिखाई दे रहे हैं। एक अलग डिज़ाइन इनका बन के तैयार हुआ है और आप ऐसे बॉटम में होल कर लेंगे यहाँ पे, ताकि आपका प्लांटर का जो ड्रेनेज होल है वो आसानी से बन जाएगा। इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी। आप पेंचकस को गर्म करके उससे होल बना सकते हैं। थोड़ा सा फिंगर से ऐसे प्रेस कर लीजिए ताकि इनका जो राउंड सर्कल है आपकी स्ट्रिप का ये बिल्कुल ठीक रहे और इनमें कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं आएगी कि ये निकलेंगी। लेकिन फिर भी अगर एक परसेंट लगता है कि कोई इसको छेड़ देगा तो पट्टियाँ निकल आएंगी, कोई पकड़ के देखे, तो मैंने ये बॉन्ड का यूज़ किया है। इसको बॉन्ड कहते हैं, फेविक्विक जैसा ये होता है। तो मैंने क्या किया, इसको इस तरीके से यहाँ पे एक एक हल्का हल्का सा बूंद डालती गई और ये जो पट्टियाँ हैं पूरी फिक्स हो चुकी हैं, इसमें अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप इनको फिक्स कर सकते हैं। तो कैसे आपको प्लांटर लग रहे हैं और कौन से प्लांट मैं इनमें लगाने वाली हूँ वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगी। तो मेरे ये चार प्लांटर मैंने तैयार किए हैं। उससे पहले मैं इनके ऊपर कलर नहीं करूँगी, लेकिन अगर आप करना चाहते हैं, इस तरीके की स्प्रे बोतल आती हैं, उसमें सभी कलर आते हैं, रेड, ब्लैक, ऑरेंज, जो भी आप चाहते हैं वो कलर इनके ऊपर कर सकते हैं। स्प्रे बोतल से आसानी से हो जाएगा। ये क्लांचों की कटिंग मैंने ग्रो की थी, वो सभी कटिंग मैं इनके अंदर लगाऊंगी, क्योंकि क्लांचों की जो रूट्स हैं वो काफ़ी छोटी होती हैं और अब सर्दियों में इनमें भर के फूल आएंगे। तो मैंने ये अपने प्लांटर तैयार कर लिए हैं। आप भी इस तरीके के प्लांटर रेडी कर लीजिए, आप चाहे कलर कीजिए, चाहे आप बिना कलर के रख सकते हैं। अगर आपको ये प्लांटर पसंद आए हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट करने से मुझे अच्छा लगता है कि मैं और वीडियो बनाऊं और कुछ यूनिक आपके लिए लेके आऊं। तो मैंने यहाँ पे स्टेयर पिन को रखा हुआ है अभी, क्योंकि यहाँ पे मॉर्निंग की धूप आ जाती है। तो आप भी अपने प्लांटर तैयार कर सकते हैं और सर्दियों के फूल लगाने के लिए इस तरीके के प्लांटर काफ़ी सुंदर दिखाई देते हैं और एक अलग डिज़ाइन बन के आया है। राधे राधे।